आज दुनिया के सबसे बड़े सर्च इंजन गूगल ने एक और भारत्य का डूडल बना कर उसे याद किया है जी हाँ हम बात कर रहे हैं होमी व्यारावाला की जो ना सिर्फ भारत की पहली महिला फोटोग्राफर थी बलकि फोटो जर्नलिस्ट भी थी आज होमी का एक सो चारवा जनम दिन है और इस मौके पर गूगल ने होमी का डूडल बना कर उने शद्धान जनी दी है तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि डूडल पर गूगल ने धेर सारे पुराने चित्रों को सहेच कर एक कोलाज का रूप दिया है और इसमें देश की पहली फोटोग्राफर भी नजर आ रही है जो कैमरे से तस्वीर खीच रही है गुजरात का एक मध्यवर्गय पार्सी परिवार में जन्मी होमी ने बॉम्बई युनिवर्सिटी और सरजेज स्कूल अफ आर्ट से शिक्षा हासिल की पढ़ाई पूरी होने के बाद शुरू में उन्होंने मुंबई के एक दैनिक समाचार पत्र के लिए फोटो खीचना शुरू किया और इसके बाद होमी ने इस शेत्र को अपने पेशे के रूप में चुना पूरो ने बाँबई के दैलेस्ट्रेटेड वीकली ओफ इंडिया मैगजीन के लिए भी काम किया जा उनके द्वारा खीची गई ब्लैक और वाइट तस्वीरे बहुत मशूर हुई निउस एक्स्प्रेस के रिपोर्ट